गाजर ना सिर्फ स्वाद में अच्छी होती है बलकि इसमें आपको तुन दुरूस्त रखने के लिए बहुत सुरखास गुर्ण होते हैं यह आपको स्वस्त रखने के साथ साथ आपकी आखों की रोशनी को बढ़ाती है इस मौसम में हमें विटामिन वाई यूटिशन से भरपूर कई चीजें खाने को मिलती है और गाजर भी इन ही में से एक है गाजर में विटामिन ने भरपूर मात्रा में पाया जाता है गाजर में बीटा के अरोटीन भी पाया जाता है गाजर सर्दी जो काम से लड़ने में मदद करती है साथ ही यह सर्दियों में आम संक्रमन से बचने में सहायक है लाल और मीठी गाजर को देखर हमें इसके हलवे की याद आ जाती है और आये भी क्यों ना इससे बनने वाला हलवा लगता ही लाजवाब है गाजर में मिनरल, विटामिन और विटामिन A पाया जाता है इसलिए इसे त्वचा और आँखों के लिए अच्छा माना जाता है गाजर का प्रयोग आप सूप बनाने, सबजियों, हल्वां और सलाद के रूप में भी कर सकते हैं गाजर के जूस को अपनी नियमिता हार का हिस्सा बनाने के आंकी यह स्वादिश्ट होने के साथ हुद गुणकारी है तो आए इस आगे की स्लाइड्स पर जानते हैं गाजर के स्वास्त वर्धक लाब के बारे में गाजर में विटामिन A, विटामिन B, C, कैल्शियम और पैक्टीन फाइबर होता है जो कलेस्ट्रोल का लेवल बढ़ने नहीं देता गाजर को आँखों के लिए बहुत अधिक फाइद मंद माना जाता है क्यूंकि यह विटामिन A का सबसे अच्छा स्त्रोत है लेकिन गाजर सिर्फ आँखों के लिए ही लाबदाया नहीं है बल्कि इसके अलावा गाजर का नयमित इस्तिमाल आपके बालों और तवचा के लिए भी बहुत लाबकारी है गाजर का जूस तवचा को साफ वर चमकदार बनाता है साथ ही रोजाना गाजर के फ्रेश जूस पीने से एकने की प्रॉबलम दूर होती है अगर आपको सर्दीव जुकाम रहता है तो गाजर का जूस लेने से नहीं जुकाम नहीं होगा गाजर का जूस बड़ी को इम्म्यूनेटी बढ़ाने का काम करता है और इससे आप जमस्वर इंफिक्शन मग्यार होने से बच्चे रहते हैं